अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब लोग ठीक ठाक होंगे और हम भी ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज का vlog मैं स्टार्ट कर रही हूँ इन प्यारी प्यारी सी मछलियों से और जो ये vlog है ना ये थोड़ा पुराना है, इसके लिए बहुत बहुत सॉरी, लेकिन आ, मुझे लगा कि vlog को अपलोड कर देना चाहिए जो भी मैंने वीडियोस india में लिए थे, क्योंकि ये भी एक मेमोरी के तौर पर सेव हो जाएगा यूट्यूब पर और कभी अगर india के मज़े लेने होंगे तो फिर इन वीडियोस को देखकर वाइब आ ही जाएगी india वाली। तो ये है हमारी कैट डेज़ी और ये मेरे भाई के घर पे एक कैट पली हुई है और उनके जो बच्चे हैं वो तो बस इसके दीवाने हैं। अच्छा, यहाँ पे जो था मेरे नेफ्यू का रोज़ा इफ्तार था और उसने फ़र्स्ट टाइम रोज़ा रखा था, तो बस उसी की पार्टी हम लोगों ने रखी थी। अच्छा, अब ये नेक्स्ट डे की क्लिप्स है। तो यहाँ पे बन रहे हैं दही बड़े और जो हमारे घर की प्यारी प्यारी सी लेडीज़ है ना, हम लोग सब भाई बहन और अम्मी पापा भी वहीं पर थे, तो सब लोग इकट्ठा थे, तो बहुत मज़ा आ रहा था सबको साथ में और बातें भी काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। तो और इतना सब कुछ तैयार हो रहा था, बातों बातों में ही सब लोग हेल्प कर रहे थे, तो भाभी ने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें तैयार कर ली थी। और जो मेरी भाभी है ना माशाल्लाह से तो काफ़ी सारी हैं और बहुत मज़ा आता है सबके साथ में, सबके साथ ही अलग मेरी बॉन्डिंग है। तो ख़ैर यहाँ पे हमारा इफ़्तार तैयार हो गया था और सब एक साथ बैठकर इफ़्तार कर रहे थे। और मुझे तो अभी भी इस वीडियो को देखकर वो सारी चीज़ें याद आ रही हैं कि कितना मज़ा आता था Ramadan में। तो ख़ैर यहाँ पे मैं अपनी भाभी को लेकर आ गई थी मार्केट, क्योंकि जो सबसे पहला काम होता है वो यही होता है कि सबसे पहले जाके अपनी शॉपिंग कर ली जाए। कपड़ों की इतनी ज़रूरत होती है, बस जाते ही हर जगह जाना होता है तो बस नए कपड़े चाहिए होते हैं। खैर हमने कर ली अपनी शॉपिंग और अब हम जा रहे हैं अपने गांव। और ये रास्ते में हमने खाना वगैरह खाया था ढाबे पर, तो बस उसी की क्लिप्स हैं। यहाँ पर मैंने सहरी की क्लिप ली थी अपने घर की और इतना सुकून होता था ना सहरी के टाइम पर, फ़जर की अज़ान की आवाज़ आ रही होती थी, बर्ड्स बोल रही होती थी। अच्छा, इसके बाद मैं आ गई थी अपने ससुराल और यहाँ पे खाने पीने की बहुत ज़्यादा मज़ेदार चीज़ें मिलती हैं और मैं बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई क्योंकि वो जो मोमेंट होता है ना, बस वो उसमें इतना एंजॉय करते हैं, बस दिल ही नहीं करता कि आप उसको थोड़ा सा भी वेस्ट करो। तो सबके साथ बहुत मज़ा आया और ये eid के दिन की मैंने थोड़ी सी रील बनाने के लिए क्लिप्स ली थी, तो बस वही मैं इस वीडियो में ऐड कर देती हूँ यादगार के तौर पर। और मुझे बहुत खुशी है कि इस बार eid हमने india की की।
Eid Mubarak. Eid Wishy. Eid Mubarak. Eid Mubarak.
मैंने सोचा बच्चों की भी थोड़ी सी वीडियो ऐड कर देती हूँ, दोनों ने एक दूसरे को eid की मुबारकबाद दी थी। तो यहाँ पे इन दोनों की मस्ती चल रही है और इधर मैं खोल रही हूँ अपना प्यारा सा गिफ्ट जो मुझे जूनी ने दिया है। और जो जूनी है वो है तो मेरी भांजी और मुझसे काफ़ी छोटी भी है, बट वो मेरी बेस्ट फ्रेंड के जैसी ही है। तो बस यहाँ पे उसने मुझे इतनी सारी प्यारी प्यारी सी चीज़ें दी थी और पूरी एक ईद बास्केट दी थी और इसमें बहुत प्यारे से हिजाब थे और शॉल वगैरह थी और चूड़ी वगैरह उसने मुझे दी थी। तो यहाँ पे बस वही सारी चीज़ें मैं दिखा रही हूँ और थैंक यू जूनी। और मैंने सोचा कि ये भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। तो बस इसी के साथ मैं आपसे लेती हूँ विदा, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़।